नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। देखिए, लोगों की डिमांड पर मैं एक वीडियो बना रहा हूँ। इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें क्योंकि ये आपके काम के लिए है। देखिए, जो विद्या संबल योजना के तहत राजस्थान में जो खेल खेला जा रहा है सरकार के द्वारा, वो आपको पता चल रहा होगा कि जो SC, ST और OBC वर्ग को जो आरक्षण जो सुविधाएँ थी उनसे सरकार के द्वारा इन्हें वंचित किया जा रहा है, अर्थात सिर्फ धोखा। आप लोगों को पता होगा कि 93,000 जो पोस्ट हैं और वो बिना आरक्षण के भर दी जा रही हैं। निश्चित रूप से इस भर्ती से वो लोग दूर रह जाएंगे जो लोग गरीब वर्ग में आते हैं। गरीब वर्ग का मतलब आप समझ रहे होंगे, जनरल कैटेगरी में भी गरीब होते हैं और मैक्सिमम SC, ST और OBC में जो गरीब लोग हैं जिनका विकास नहीं हो पा रहा है। देखिए, अमीर तो आपको SC, ST में मिल सकते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इससे अमीर का विकास हो रहा है। तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें इधर उधर, ताकि सभी लोगों को इसके बारे में आभास हो जाए कि सरकार तिरानवे हज़ार पदों को इस तरह से कैसे भर रही है। और आप लोगों को याद दिला दें कि बच्चों की बहुत कम परसेंटेज बनती थी उस समय। अगर हम पहले का समय थोड़ा सा जान लेते हैं तो बीए वगैरह में SC, ST के बच्चे 50% नंबर लाना उनके लिए बहुत मुश्किल की काम हो, मुश्किल काम होता है। उसके पीछे कारण है क्योंकि ये सुविधाओं से वंचित हैं, सुविधाओं से वंचित हैं, इसलिए इन लोगों की परसेंटेज नहीं बनी। और जो थोड़े से उच्च वर्ग में आते हैं उन लोगों की परसेंटेज बहुत ज़्यादा हाई फाई है। तो निश्चित रूप से केवल 2% बच्चे ही ऐसे हैं जो जनरल कैटेगरी के बराबरी कर रहे हैं, सिर्फ 2%। बाकी सभी पोस्टें हाई कास्ट से भर दी जाएंगी। और ये सरकार के द्वारा जो एजेंडा चलाया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ राज्य को प्राइवेटीकरण के लिए और ले जा रहे हैं। तो साथियों, अगर आप वीडियो से सहमत हैं तो वीडियो को इधर उधर शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या आप इस वीडियो से सहमत हैं, और सहमत हैं तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करें आप, ठीक है। तो आपको ज़रूर पता होगा कि मेरा जो कहना है और आप भी समझ रहे होंगे कि जो विद्या संबल योजना जो चल रही है, इसके तहत जो सरकार जो खेल खेल रही है उसमें सीधे है कि जो गरीब तबका है वो इससे वंचित रह जाएगा, क्योंकि वो लोग साधन विहीन हैं, साधन अच्छे नहीं थे तो उनकी परसेंटेज अच्छी नहीं बनी थी। और परसेंटेज, और एक चीज़ और मैं आपको याद दिला दूँ, जो रीट कराने के पीछे सरकार का क्या औचित्य रहा, फिर रीट की परसेंट से जो है, जो रीट की जो परसेंटेज बनी है लोगों की, उसके आधार पर भर्ती क्यों नहीं की जा रही? फिर उसमें बीए की और बीएड की जो परसेंटेज है उसे क्यों इंक्लूड किया जा रहा है? तो कई मुद्दे हैं, इन मुद्दों पर हम अगले वीडियो में आपसे चर्चा जरूर करेंगे। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो शेयर जरूर करना। Thank you, धन्यवाद।